Hello guys welcome to the Olacons YouTube channel so मैं यहाँ पे आपको एक सी एस एस का थ्री डी क्यूब बना के बताऊँगा। ठीक है गाइस सो सबसे पहले मैं यहाँ पे व्यू पोर्ट बना लेता हूँ और मैंने स्टाइल शीट अटैच कर दी है। सो, इस व्यू पोर्ट को मैं इस व्यू पोर्ट को मैं क्या दे देता हूँ? बैकग्राउंड कलर दे देता हूँ ब्लैक का। ओके और इसकी पोजीशन एब्सोल्यूट करने के लिए टॉप ज़ीरो लेफ़्ट ज़ीरो इससे क्या होगा कि मेरा जो बॉटम ज़ीरो जो व्यू पोर्ट है वो पूरा का पूरा एरिया कवर कर लेगा। इसको मैं पोजीशन दे देता हूँ। फिक्स्ड ठीक है? तो यहाँ से मैं सेव करता हूँ। Now you see here that it had covered all area क्योंकि इसका टॉप लेफ़्ट बॉटम राइट ही मैंने दे दिया। इसको अगर मैं बढ़ाता हूँ तो वो टॉप से थोड़ा कम हो जाएगा, ठीक है? सो, मुझे इसके अंदर क्यूब बनाना है। सो, मैंने यहाँ पे क्यूब बनाया। इस क्यूब को मैं दे देता हूँ colour white okay so background colour white और इसको भी मैं पोजीशन यही सब दे देता हूँ। पोजीशन में यहाँ पे एब्सोल्यूट लिख देता हूँ। ओके गाइज सो ये टॉप लेफ़्ट बॉटम बॉटम और राइट हटा देता हूँ मैं, ठीक है? इसके अलावा मैं इसको हाइट 200 पिक्सल और विड्थ 200 पिक्सल दे देता हूँ। तो ये मेरा बॉक्स बन गया क्यूब का। अब इसमें मुझे क्या करना है कि ये यहाँ पे आ रहा है, मेरे को इसको सेंटर में करना है। सेंटर में करने के लिए मैं क्या करूँगा, इसको मार लेफ़्ट और टॉप जो है वो फिफ्टी फिफ्टी परसेंट दे दूँगा। ओके गाइस तो ये मैंने कर दिया फिफ्टी परसेंट। बट अभी भी ये इसका जो टॉप लेफ़्ट कॉर्नर है ये आ रहा है सेंटर में, मेरे को ये मिडल वाला पार्ट चाहिए। तो मैं इसको क्या थोड़ा सा इधर खिसकाऊंगा लेफ़्ट में और ऊपर से भी कितना आधा आधा खिसकाना है। तो मैंने इसको क्या दे दिया, मार्जिन लेफ़्ट हंड्रेड पिक्सल माइनस में। ओके, क्योंकि मुझे लेफ़्ट से माइनस में खिसकाना है। और मार्जिन टॉप ये भी माइनस हंड्रेड पिक्सल। तो गाइज अब यहाँ पे देखते हैं कि ये यहाँ पे ऐसा हो गया। अब मुझे इसका क्या करना है, transform style reserve three D. इससे क्या होगा कि मैं इसमें थ्री डी से वर्क कर पाऊँगा इस क्यूब पे थ्री डी फॉर्मेट में। और इसको मैं एक ट्रांसफॉर्म स्टाइल दे के देखता हूँ, एक ट्रांसफॉर्म दे, दे के देखता हूँ। क्या देना है मुझे, रोटेट करना है इसको। रोटेट एक्स करा 45 डिग्री पे, ठीक है गाइस, तो ये 45 डिग्री रोटेट हो गया। रोटेट वाई करता हूँ तो ये इस टाइप से हो गया। और रोटेट जेड करता हूँ तो जेड एक्सिस पे ये हो गया। जेड एक्सिस कौन सी, जो मेरे फ्रंट पे आ रही है, मतलब inclined perpendicular to this screen. Okay, so ये 45 डिग्री रोटेट हो गया, लेकिन मुझे इसको रोटेट नहीं करना है। अब मुझे क्या करना है, मैं जावास्क्रिप्ट से कुछ व्यू पोर्ट को हिलाने की कोशिश करता हूँ। सो मैंने यहाँ पे अपनी फ़ाइल को ऐड कर दिया और एक फ़ाइल बना ली स्क्रिप्ट डॉट जे एस से। यहाँ पे मैं देखता हूँ कि मैं जो माउस मूव कर रहा हूँ यहाँ पे, ओके गाइस, सो वो कौन से पॉइंट पे है वो मुझे देखना है। तो उसके लिए मैं कंसोल का यूज़ करूँगा। So window dot on mouse move, okay, इस पे मैंने एक फंक्शन को कॉल करा। इस फंक्शन के अंदर मैं क्या करूँगा, इस फंक्शन में एक इवेंट फायर होगा। इस इवेंट को मैं एक बार कंसोल लॉग करके देखता हूँ कि इसके अंदर क्या है। ठीक है, ये मेरे पास आ रहा है। तो ये जो आपको क्लाइंट एक्स और क्लाइंट वाई दिख रहा है, ये क्लाइंट एक्स और क्लाइंट वाई, इससे मेरे को मालूम पड़ जाएगा कि मेरा माउस का जो कर्सर है वो कहाँ पे है। ठीक है, तो E dot client X, E dot client Y. तो जब मैं इधर लेफ्ट जा रहा हूँ तो ये वाली वैल्यू जीरो हो गई, कौन सी, एक्स वाली। और जब मैं इधर जा रहा हूँ टॉप पे तो वाई वाली वैल्यू जीरो हो गई। और यहाँ पे जो है ये फुल विड्थ है, तो मेरी विड्थ करीब 748 या 9 के आसपास है और हाइट है 673 के आसपास। सो गाइज मैं ये करता हूँ कि मेरे पास एक और वैल्यू है जो मुझे टोटल लेफ्ट और टोटल हाइट और टोटल विड्थ का वैल्यू दे देगी। वो है window dot inner height and window dot inner width. Okay guys, so यहाँ पे आप देख सकते हैं कि जो 666 और 750 वाली वैल्यू है वो फिक्स्ड है। ओके, सो मैं इसको लेफ्ट में ले जाता हूँ तो ये करीब 735 आ रहा है। Inner height client Y, okay, so मैंने इसको अलग लिख दिया। मुझे यहाँ पे इनर विड्थ जो एक्स, एक्स की वैल्यू विड्थ मैक्सिमम कब होगी, जब वो इनर विड्थ के बराबर होगी, और क्लाइंट वाई की वैल्यू मैक्सिमम कब होगी, जब वो इनर हाइट के बराबर होगी। सो यहाँ पे हम देखते हैं, ठीक है, ये जीरो है और एक्स की, एक्स की वैल्यू अभी जीरो है, और जो अपने पास विड्थ है वो कितनी है, 750 पिक्सल। सो मैं यहाँ से जाता हूँ, आगे जाता हूँ, आगे जाता हूँ, तो ये कितनी हो गई, 750 पिक्सल के पास। ठीक है, ये वाली वैल्यू देखो 747 ये हो गया। और ऐसे ही मैं टॉप पे जाऊँगा तो अभी आपको वाई की वैल्यू जीरो दिख रही है, और यहाँ से मैं जाते जाऊँगा तो 666 तक चली जाएगी। ठीक है, तो इसको मैं परसेंटेज में निकालूंगा। तो परसेंटेज में निकालने के लिए मुझे क्या करना पड़ेगा, इसको इससे डिवाइड कर दूंगा। ओके गाइस, और क्लाइंट वाई को भी हाइट से डिवाइड कर दूंगा। अब इस वाले पार्ट को मैं हटा देता हूँ। अब देखिए ये जीरो वैल्यू आ रही है और इसको मैं आगे तक ले जाऊंगा तो zero point nine nine something हो जाएगा, मतलब कि अप्रॉक्स वन। ओके गाइस, तो ये हो गया वन, और वैसे ही वाई भी जीरो से लेके वन हो जाएगा। ठीक है, अब मुझे रोटेशन के लिए डिग्री का यूज़ करना पड़ता है, तो मैं क्या चाहता हूँ ये जीरो की जगह माइनस वन एट्टी डिग्री आए। ठीक है, तो इसको मैंने कर दिया अब मैं इसको अलग अलग ले लेता हूँ, ठीक है? ये मैंने कर दिया। अब ये वाली जो वैल्यू है, ये ले लेता हूँ मैं माइनस वन एट्टी डिग्री, ठीक है? इसमें माइनस वन एट्टी कर देता हूँ तो मेरे पास जो वैल्यू आएगी वो माइनस वन सेवेंटी नाइन। मुझे क्या चाहिए? माइनस वन एट्टी से प्लस वन एट्टी तक की, तो मुझे इसके अंदर मल्टीप्लाई करना पड़ेगा। अभी मेरी वैल्यू है जीरो से वन तक के बीच में, इसका मैंने मल्टीप्लाई करा वन एट्टी से, तो ये कितना हो गया? जीरो से लेके वन एट्टी तक। ओके, मैं थ्री सिक्सटी तक करता हूँ तो कितना हो जाएगा? जीरो से लेके थ्री सिक्सटी तक, ठीक है। तो मिनिमम वैल्यू कितनी चाहिए मुझे? माइनस वन एट्टी, तो मैं इसको कर दूंगा minus one eighty. Okay, so ये कितना हो जाएगा? जब ये जीरो रहेगा ये वाली वैल्यू, तो ये हो जाएगा माइनस वन एट्टी, और जब ये वाली वैल्यू रहेगी थ्री सिक्सटी तो हो जाएगा प्लस वन एट्टी। ओके, आ, ये बेसिक मैथ्स कैलकुलेशन है और यही चीज़ हम इस पर भी अप्लाई कर देंगे। ये मैंने कर दिया यहाँ से इंटू थ्री सिक्सटी और माइनस वन एट्टी। सो अब आप यहाँ पे देखना, ये मेरा x की वैल्यू माइनस वन एट्टी से प्लस वन एट्टी तक आ गई है, ठीक है, और y की वैल्यू भी माइनस वन एट्टी से प्लस वन एट्टी तक आ गई है। कंसोल में देखिए आ गई ना। सो इसको मैं कर लेता हूँ सेट वेरिएबल डिग्री y में, ओके, और इसको मैं कर लेता हूँ सेट वेरिएबल डिग्री x में। ओके गाइस, सो अब यहाँ पे क्या हुआ कि मुझे रोटेट करना है किसको, जो मेरा ये क्यूब है उसको। तो मेरा पास क्यूब कहाँ है, ये है, इसको मैं आईडी दे देता हूँ क्यूब, और इस एलिमेंट को मैं उठा लेता हूँ यहाँ पे, वेरिएबल क्यूब बराबर document get element by ID, इस क्यूब को मैंने यहाँ पे ले लिया, ठीक है। अब ये जो डिग्री एक्स और डिग्री वाई है, ये प्रॉपर्टी मैं इस क्यूब पे लगा दूंगा ट्रांसफॉर्म वाली चीज़ में। मैंने आपको बताया था ना, यहाँ पे अपन ने ट्रांसफॉर्म करा था रोटेट करके, वैसे ही मैं इस क्यूब को रोटेट कर दूंगा। सो मुझे क्या करना पड़ेगा, cube dot style dot transform, क्यों? क्योंकि मैं उसकी ट्रांसफॉर्म वाली प्रॉपर्टी को सेट कर रहा हूँ। यहाँ पे मुझे रोटेट एक्स, अब एक्स एक्सिस पे मुझे रोटेट करना है तो मुझे वाई डिग्री वाई की वैल्यू लेनी पड़ेगी। वो क्यों, मैं बताता हूँ। रोटेट वाई, ओके, सो इसमें मैं स्ट्रिंग कॉन्केटिनेशन करूँगा, यहाँ पे मैं डिग्री वाई ले लिया, ओके, और यहाँ पे डिग्री लिख दिया। सो, जब उसकी वैल्यू इवेल्युएट होगी तो वहाँ पे वो क्या करेगा, इसकी वैल्यू पुट कर देगा डिग्री एक्स डिग्री, ठीक है। अब इसको देखना, ये हिल रहा है। सो, ये अभी एक्स पे मूव कर रहा हूँ तो मैं ये एक्स एक्सिस पे ही रोटेट हो रहा है, जबकि मुझे एक्स, एक्स पे कर रहा हूँ तो उसको वाई एक्सिस पे रोटेट होना चाहिए। तो मैं यहाँ पे डिग्री वाई ले लूँगा और यहाँ पे मैं डिग्री एक्स ले लूँगा। ओके गाइस, वन सेकेंड, ये मैंने कर दिया। अब आप ये देखिए, अब ये रोटेट हो रहा है ना वाई एक्सिस पे, जब मैं एक्स की एक्सिस पे मूव कर रहा हूँ, और जब मैं वाई की एक्सिस पे मूव कर रहा हूँ तो ये वाई एक्सिस एक्स एक्सिस पे रोटेट हो रहा है। ओके गाइस, सो ये रोटेट हो गया। अब मुझे यहाँ पे इस क्यूब को, इस क्यूब का मैं बैकग्राउंड कलर वाइट है, इसको हटा देता हूँ, ठीक है गाइस। अब मैं इस क्यूब के अंदर इसकी साइड्स बना देता हूँ। तो सबसे पहले मैं बनाता हूँ टॉप वाली साइड। ओके, अब इस टॉप वाली साइड को मैं क्या करूँगा, बैकग्राउंड कलर दे देता हूँ रेड, ओके, और पोजीशन एब्सोल्यूट, और यही सारी चीज़ें। क्यों? क्योंकि उसको उसके पेरेंट वाले के जितना बड़ा होना चाहिए। तो इसने अपने पेरेंट यानी कि जो क्यूब है उसकी साइड, उसकी साइज तक एक्सपेंड हो गया वो, ये सारी प्रॉपर्टी डालने से। सो, अब अपने पास ये क्यूब है, क्यूब के टॉप साइड है, लेकिन ये अपन को दिख नहीं रही कैसे है। सो, इस क्यूब, इस टॉप साइड को मैं, इसको मैं एक काम करता हूँ, बैकग्राउंड कलर दे देता हूँ हल्का सा, ताकि मुझे याद रहे। Hash F F F white हो गया, और इसको एट की सेटिंग दे देता हूँ ताकि वो थोड़ा सा ट्रांसपेरेंट रहे, हाफ। ओके, अब ये जो टॉप वाली साइड है ये उस क्यूब के ऊपर आ गया, ठीक है। तो अपन को क्यूब का कलर नहीं दिख रहा है। अपन क्या करेंगे, इस टॉप वाली साइड को मैं ओपेसिटी दे देता हूँ 0.2, ठीक है। ये 0.2 दी तो पीछे का जो वाइट है वो भी इसमें मिक्स हो गया। अब मैं आपको ये बताता हूँ कि जैसे ये है, इसको मैंने क्या करा, आगे खिसकाना है मुझे इसे, तो ट्रांसफॉर्म कर दिया, transform, okay, translate Z, Z axis पे मैं उसको कितना 100 पिक्सल बाहर ले आऊँगा, ठीक है। तो ये रेड जो है वो 100 पिक्सल आगे आ गया उस वाले से, जो क्यूब है उससे। अब ये टॉप वाली साइड है, तो टॉप वाली साइड है तो मुझे इसको क्या करना पड़ेगा, एक्स एक्सिस पे रोटेट करना पड़ेगा। कितना, 90 डिग्री। ओके, तो अब ये देखो, ये 90 डिग्री से मैंने रोटेट कर दिया है ना। अब इसको जो मैंने ट्रांसलेट जेड दे रखा है ये मैं हटा देता हूँ और इसको मैंने पीछे डाल दिया। तो पहले क्या हुआ, पहले वो रोटेट हुआ 90 डिग्री, तो वो रोटेट हो गया, उसके बाद उसके ऊपर चले गया, मतलब ट्रांसलेट जेड हंड्रेड हंड्रेड पिक्सल्स हैं। सो ये जो प्रॉपर्टी ये मेरे हर साइड के लिए कॉमन रहेगी। तो मैंने एक साइड नाम से क्लास बना ली और उसके अंदर ये वाली प्रॉपर्टी डाल दी। अब रेड है तो मैं इसको हैश एफ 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 कर देता हूँ, ठीक है, सॉरी एफ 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 नहीं, F zero zero for red. Okay, so ये मेरा रेड वाली साइड हो गई। और ये जो साइड है इसको मैंने ये क्लास दे दी, ठीक है। तो ये मेरा टॉप हो गया। अब मैं फ्रंट बैक बैक बना लेता हूँ पहले, या बॉटम बना लेता हूँ, बॉटम साइड। अब ये मैंने बॉटम साइड बनाई जो, उसका मैं बैकग्राउंड कलर दे देता हूँ ग्रीन। ग्रीन के लिए मैं क्या लिखूँगा, ज़ीरो एफ ज़ीरो। ओके, और इसको मैं रोटेट एक्स करूँगा 90 डिग्री। तो 90 डिग्री तो मेरे को करना ही है, लेकिन ट्रांसलेट जेड करना है माइनस हंड्रेड पिक्सल। क्यों? क्योंकि वो जितना ऊपर गया उतना ही नीचे ले जाना है मेरे को उसको बीच में से, ठीक है। तो ये मेरे पास रेड और ग्रीन दोनों हो गए, टॉप और बॉटम, ठीक है। अब मैं इन दोनों को अभी के लिए हाइड कर देता हूँ और फ्रंट और बैक वाला पोर्शन बना लेता हूँ, ठीक है। सो फ्रंट डॉट फ्रंट साइड और डॉट बैक साइड। ओके, तो फ्रंट साइड को कैसे बनाऊंगा मैं, डॉट फ्रंट लिया, बैकग्राउंड कलर लिया, इसको मैं हैश ज़ीरो ज़ीरो एफ ले लेता हूँ, मतलब ब्लू। इसको भी मुझे ट्रांसफॉर्म करना पड़ेगा, ट्रांसफॉर्म। ओके, सो इसको कैसे ट्रांसफॉर्म करने का पड़ेगा, अब ये फ्रंट पे है तो इसको मुझे रोटेट तो करने की ज़रूरत नहीं है, बस मैं इसको 100 पिक्सल आगे ले आता हूँ। तो translate Z hundred pixel. Okay, so ये आ गया, देखो आगे आ गया ना ये ब्लू वाला। अब वैसे ही मैं बैक वाला भी बना लेता हूँ और उसको पीछे कर दूंगा, तो माइनस हंड्रेड पिक्सल करना पड़ेगा और इसको मैं कलर दे दूंगा एफ एफ जीरो येलो, ठीक है। ये मेरे पास दोनों हो गए। अब ब्लू वाला कहाँ गया यहाँ पे, इसको मुझे बैक देना है। ओके, ये बैक हो गया। सो ये ब्लू और येलो दोनों हो गए, है ना। अब मुझे लेफ्ट और राइट के लिए भी करना है। सो गाइज मैं इसको कॉपी कर लेता हूँ। ये हो गया मेरा लेफ्ट और ये हो गया मेरा राइट। इन दोनों को मैं अभी कमेंट कर देता हूँ ताकि ये मुझे दिखे नहीं, वरना डिस्ट्रक्शन होगा। और लेफ़्ट वाले को मुझे आ, चलो पहले मैं लेफ़्ट वाले को करता हूँ, इसको मैं हटा देता हूँ। इसका कलर मैंने एफ एफ ज़ीरो लिया था तो इसका मैं ले लेता हूँ एफ ज़ीरो एफ और इसका मैं ले लेता हूँ zero F F. Okay, so अब यहाँ पे मेरे पास जो लेफ़्ट वाली साइड है उसको भी मैं बना लेता हूँ, डॉट लेफ़्ट साइड और डॉट राइट साइड। ठीक है गाइज, सो ये लेफ़्ट वाली साइड मेरे पास अभी फ्रंट में आ रही है। ठीक है, तो मुझे क्या चाहिए, बैक में जा रही है वो। जो लेफ़्ट वाली साइड है वो मुझे लेफ़्ट में चाहिए, तो मैं इसे, इसे रोटेट करूँगा वाई एक्सिस पे। कौन सी एक्सिस पे? वाई एक्सिस पे रोटेट करा मैंने। कितना करूँगा, 90 डिग्री ही करूँगा, जैसे मैंने टॉप वाली साइड को किया था। ठीक है, सो ये हो गई मेरी लेफ़्ट वाली साइड, एक्चुअली ये राइट साइड हो गई, बीच में लेके आऊँ, हाँ ये राइट साइड हो गई। सो इसको मैं राइट दे देता हूँ, ओके, और लेफ़्ट में इसको दे देता हूँ, और साथ में नहीं, इसको मैं लेफ़्ट बना सकता था, मेरे को इसको translate Z minus hundred pixel देना था, और इसको मैं राइट दे देता हूँ, और सेम टू सेम यही, लेकिन यहाँ पे हंड्रेड पिक्सल हो जाएगा। ठीक है गाइस, सो मेरे पास ये पूरा हो गया। अब मुझे क्या करना है, जो मेरे क्यूब है इसका मैं बैकग्राउंड कलर हटा देता हूँ। ठीक है, आ, सो ये लेफ्ट और राइट साइड हो गए। अब मैं पूरे सबके बैकग्राउंड कलर चालू कर देता हूँ। सो ये हो गया, ये हो गया, ये भी हो गया, ये भी हो गया। ओके गाइस, सो ये मेरा क्यूब बन गया, दिख रहा है, सुंदर है, अच्छा है तो लाइक कर दीजिए। सो थैंक you guys, ये ये वाला ट्यूटोरियल पूरा होता है और नेक्स्ट ट्यूटोरियल में जल्दी से बहुत अच्छा लेके आ रहा हूँ आपके लिए।